बांगला देशी लेखी का तसलीमा नसरीन ने सोशल मेडिया प्लेटफरम एक्सपर ग्रहमंदरी अमिशाह से मदद मांगी है उन्होंने कहा कि उनका भारती रेजिडेंस परमिट जुलाई में एक्सपायर हो गया है और ग्रहमंदराले उसे रिन्यू नहीं कर रहा है तसलीमा ने कहा कि भारत उनका दूसरा घर है और बाविस जुलाई के बाद से परमिट रिन्यू ना होने से वे परिशान है उन्होंने कहा कि अगर सरकार उन्हें भारत में रहने देगी तो वे शुक्र गुजार होगी बांगलादेश इस वक्त गंभीर सत्ता संगर्श से जूज रहे कुछ महीने पहले पूर्व प्रधानमंतरी शेक हसीना के सत्ता से हटने के बाद से इस्तिथी अस्तिर है मुहमद यूनिस के नेत्रत वाली अंधरीम सरकार इस वक्त लोकतांतरिक संस्थाओं को फिर से बहाल करने की चुनोती का सामना कर रही है नसरीन 2011 से भारत में रह रही है और उसके पास स्वीडन की नागरिकता है वे पहले भी कई बार अपने रेजिडेंस परमीट के स्टेटस को लेकर भारत सरकार के अधिकारियों से कोई जानकरी ना मिलने पर चिंता जता चुकी है